अपने आप में बहुत बड़ा चालेंज रही है बिकुस जब हम बाहर होते हैं तो आम दुनिया में आपको हर कदम पे कोई जानमूच के बातें नहीं सुनाता आपको डिमीन करने के लिए या आपको नीचा दिखाने के लिए मैंने जो भी किया उस घर में वो फेक ही कहा गया चाहे वो लोगों के लिए खाना बनाना हो चाहे वो किसी को जाके एक सपोर्ट देने की कोशिश करना हो हर बार यही बोला गया कि यह फेक है यह इसकी स्ट्राटेजी है वोटेवर तो बहुत डिफिकुल जर्नी रही है मेरा एक ही कही न कहीं मैंने एक ही चीज सोची थी कि मैं जिस तरह से हूँ मैं अपनी ऑनस्टी बरकरार रखूंगी मुझे जैसा जिस चीज पे दिल से सही लगता है मैं वैसे रियक्ट करूंगी और घरवालों को कुछ प्रूब करने का फाइदा नहीं है लेकिन मेरी ओडियंस इस देफिन दिल समझेंगी फी इन यह उप्रियंद में गूंगी यह सब्रूप लिए यह से बड़ा जवाब गीं तरह नहीं को नहीं दे सकती थी तियसलिए मैं इसका जितना अपने दर्शक को थांक्यों बोलू उतना कम है बिकोई दी एंड आफ जर्नी यह मेरे लिए सिर्फ Big Boss जीतने से ज्यादा एक खुद को as a personality साबित करना भी हो गया था और चाहे वो घर के अंदर हो चाहे वो घर के बाहर हो जो हर जगा एक जो accusations मेरे पे लग रहे थे वो चीज प्रूफ करना बहुत जरूरी था and thank you so much everybody for showering all your love and all your support on me. I think मेरे लिए सबसे सादा difficult ये था कि मैं क्योंकि मैंने as a celebrity enter किया तो जो भी मैं कर रही थी उससे fake बोला जा रहा था and एक समय पे बोलते थी कि ये घर में सबसे वीक सदस्या है लेकिन जब किसी टास्क में बाहर निकालने की बात आती थी तो सबसे पहले मैं ही मिलती थी so I somehow did not understand that also. ये चीज मेरे लिए बहुत difficult थी कि मैं घर में जो भी कर रही थी उसको एक negative point of view से देखा जाता था and बाद में उसी तरह से मुझे बोला जाता था कि आप किसी के साथ मिलती नहीं हूँ आप किसी के साथ बात नहीं करती हूँ अगर मैं आप से कोई बात करने की कोशिश कर र मैं यूय की जो आपको रहा था बात के साथ आप такие मुझे हमे खांटा है कि जब ककुछ बी कुछ बी चीज आप अचीव करते हो तोcert दर शेक्टस देखने की और वी बात कि था इट पेट में आवगा रही मुझे कोई चाहूँ आ नहीं है के साथ होते हैं, जो आपके favor में होते हैं, जो आपको support करते हैं, लेकिन there is definitely a second opinion for everybody. So, शायद वो उनका opinion है कि उन्हें मैं fake लगती हूँ, लेकिन मैं सिर्फ इतना कहना चाती हूँ कि ये 12th season है Big Boss का and हर season में जब audience vote करती है and तो उन्हें पता है कि वो किसे जिता रही है, अगर मैं three and a half months fake करके survive की हूँ और मेरे audience को ये बात पता नहीं चली है, ये तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता and मैं कल से जितने लोगों से मिल रही हूँ, वो भी मुझे बार-बार कह रहे है कि आप जी तो आपने बहुत डिगनिफाइड वे में ये गेम खेला, आप बहुत ग्रेसफुल थी अपनी जर्डनी में, तो अगर इतने सारे लोगों को ये बात समझ में आ रही है, तो I'm sure that the majorities understood what I wanted to show, I wanted, I was real in the show entirely and that's the reason this is with me. Okay, really, अगर ऐसा होता है तो फिर तो मैं जलक की भी विनर होनी चाहिए थी, क्योंकि मेरे सीजन जब जलक का चल रहा था, तब तो मैं शो कर रही थी. मुझे नहीं लगता की Big Boss में कुछ भी fixed हो सकता है, क्योंकि आप एक camera के नीचे 24-7 हो for 105 days and जनता आपको जज कर रही है, तो there is no way of Big Boss being fixed. I don't think so and I'm sure my audience will agree with me and बाकी उनका opinion है, I respect that, no problem at all. जब जाइब की कि उने भी काईना नहीं समझनी आ रही है, कि शेसन था fandom बहुत अच्छा था और सब्सक्राइब को जईते नहीं है, तो काईना भी एक्सेपने कर रही है इंग आप उन्से तो आप मिली थी उनसे तो? जी, बिल्कुल मैं मिली थी, मैं बिल्कुल उनसे मिली थी, आफकॉस हम दोनों स्टेज पर ही थे भाई और मैं इन इनको मिलिया, बहुत वर्मली मुझे हग करके, मुझे ग्राचुलेट किया, मैं उनके बच्छों से भी मिली, क्योंकि मैं जब घर में भाई के साथी, तो हमने बहुत, उनके बच्छों के बारे में बहुत बाते हमने की हैं, तो definitely मैंने, I mean हमारा equation is very good, लेकिन, जैसा कि मैंने कहा कि, वो उनका एक opinion है, जो वो voice-out कर रही है, and she has all the right to do that, and I don't have a problem, but I am very happy about this, कि मैं जो चीज़ प्रूव करना चाहती थी, मेरी honesty जो मैं प्रूव करना चाहती थी, वो मेरी audience समझी है, and I'm here. जब top two में आप opposition, क्या मैंने क्या चलत होगे है, क्या मैंने क्या चलत होगे है, कुछ tips में नहीं, मेरा ये confidence था कि अगर घर में कोई top two होने चाहिए, तो वो मैं और भाई होने चाहिए, और ये चीज़ मैंने बहुत strongly voice-out भी की थी, जो debate वाला task हुआ था उसमें, जब हम top five बैठे हुए थे, मैंने ये बहुत confidently voice-out किया था, because मुझे ऐसा लगाए कि पूरी journey में अगर कोई दो लोग बिलकुल real रहे हैं, तो वो मैं और भाई ही रहे हैं, so the fact that we two were the ones to put off the light and walk out at the end, was the proudest for me, उसके तो मैंने उस वक भी ये ही कहा था कि, अब हम यहां तक आ गए हैं, अब जो भी जीतेगा, जाहिर सी बात है, जनता को उसकी journey ज्यादा पसंद आई, and वो हुआ I think Romil है, जिनसे मैं definitely बात भी नहीं करना चाहूँगी, और मैं मिलना भी नहीं चाहूँगी जिसके उसका सीजन, क्योंड नहीं बाता है, जिसके साथ आप क्लिक नहीं कर पाते हो, and आप एक वो बॉंड नहीं डेवलप कर पाते हो, because of a lot of reasons, so Meera Romil के साथ कभी कोई Rappo बन नहीं पाया, मैं कभी क्लिक नहीं कर पाई उनके साथ, so I think, ऐसा नहीं है कि अगर मुझे दिग गए सामने तो मैं मूँ मोड के निकल जाओंगी, हाई हेलो तक, ठीक है, कहीं दिग गए तो उतना है respect, क्योंकि हम इतने दिन एक साथ रहे हैं एक घर में, लेकिन उससे ज्यादा मैं सामने से होके कोई उनसे definitely contact नहीं रख़ुगी मैं इस से ज्यादा मेरे लिए, यह मेरी फामिली के लिए है, लेकिन इस मेरे लिए जो सबसे बड़ा अवार्ड मुझे मिला है, वो जो शोईब, सभा, अमी, पापा, सब के चहरे पे, सब के आखों में जो हुशी है, वो, that is my biggest award, अब किस जिस तरह से शोईब और सभा जब मैंने ज़के लिए, जब मैंने लिए ट्रोफी हात में लिए, अए लिए एक बढ़े है, आपक्तिता रह के लिए है, वो, वो, मेरी असली जीत है, बिक जितना मैंने घर के अंदर रहके जहला है, और चौन्टली मैंने एक बाटल लड़ी है, equally उतना ही इन लोग उने बाहर रहकर के मुझे constantly support किया है and they've gone through the turmoil because they could see me crying, breaking down, fighting, everything and they could do nothing about it. So, ये सिर्फ अकेले मेरी नहीं, हम सब की collective जीत है and जो fans, मेरी पूरी फामिली के साथ कंदे से कंदा मिला के चले है to support me, they've gone out of their way to shower their support on me. ये हम सब की जीता है. इसी कौन सी बात है जो आप बूलना नहीं चाहेंगे और क्या सीखा अपने बिंबॉस की दर्में क्योंकि आप आप दर्में गहते हो अब आप दर्में आप आ चुके हो, क्या सीख के आई हूँ कि अपने आप पर यकीन रखना सबसे बड़ी चीज होती है क्योंकि आप चाहे जिंदगी में कितनी भी difficult situation में चले जाओ आप खुद पर एक यकीन रखो, खुद की honesty पर यकीन रखो I think that makes you win the toughest battles और Big Boss के बहुत यादिया, I think वो घर ही ऐसा है वो experience इतना खुबसूरत है, वो 105 दिन का experience कि हर एक चीज उस घर की बहुत खास हो जाती है और definitely मेरा और भाई का जो bond इतना strong वहाँ पे डिवलप हुआ है वो एक चीज है जो मैं अपने साथ हमेशे ट्रेजर करूंगे दिपिका, शीशा हमेशे अपने straight forward नेचर दे जाने जाते हैं लेकिन घर में भी उन्होंने यही कहा था कि दिपिका के जादे चान सब भी मुख्विन होने के लिए अपने अपने आपको घर में किस तरह से कंड़क्त किया है पूरी जर्डनी में जिस तरह से मैंने हर पड़ा उसका पार किया है अपना best foot front रखा है जब भी मुझे मुझे मौका मिला है और मुझे मैं इस बारे में ना मैं पहले इस बात से अग्री करती थी मैं उस दिन भी मैं उनसे बहुत नराज ही थी कि अवरे में पहले इस बाता है बीपक ने जो डिसीशन लिया उसके लिए उसके लिए इसे बहुत दिल से रिस्पक करती हूं और यूसे भी पता है बीपक, I love you and I respect you for the decision that you've taken बिकरस उसने यह दिसिशिन अपनी पामिली के लिए लिए लिया है हम सब काम करते हैं पैसा कमाने के लिए तो इसमे कोई हर्स नहीं है थिए कर यह कहने मदंने के समस्मेह तो तो शोरेग और आपकी वालो ने आपकी आपकी तान पीजिस में आपका बहुत बहुत किया बट आपका आपका अचीज के अपर क्या रियाक्षन है कि कितने लोगों ने आपकी और स्रीसान के रिलेक्शनिशिक कुछ प्रेशिक कि रहा है। I think ये घर ही ऐसा है कि इसमें आप जो कुछ भी कर लो उसको question करना ही है लोगोंने चाहे वो अच्छाई हो चाहे वो बुराई हो जो भी हो जब लोग खाना बनाने को question कर सकते हैं तो फिर वो किसी भी चीज को question कर सकते हैं It's just the game. So I have no problems with people who raised questions. I love the people who supported me and actually I even love the people who raised questions because when you are shining और जब लोग आपको नीचे खीचने की कोशिश करते हैं तो you shine higher and you shine brighter for So thank you guys. So now for your package plans are having, what kind of price amount you have to use? Price amount? My dream is that I want to buy a house for my mom and the house hunt begins in the new year. So yeah. Thank you so much. Thank you. Thank you guys. Happy New Year to all of y'all. Can I just quickly say something for my fans? Yeah. Okay. Okay. Guys, फिर से दिल से आप सब को बहुत बड़ा थांक्यू बलना चाहूंगी. वहां पे एक बैटल जी एक चीज लडते रहना अपने आपने एक चालेंज है. लेकिन जिस तरह से आप लोगो ने मुझे समझाया और मुझे शोईव और सबाने बताया कैसे आप लोग रात रात भर जगके य'all kept voting for me and y'all used to plan and y'all used to make me trend. आप सब लोग. So all my fans, दिल से थांक्यू सो मच. DIP STARS, I love y'all. Y'all have made me win this. आप लोगो ने मैं जो कर रही थी, उसमें अपना belief कायम रखा. So this is for y'all also. ये हम सब की जीत है. Thank you so much. God bless you all. Wish you a very, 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 very happy new year. और जैसा शोईब हमेशा कहते हैं, आप हैं, तो हम हैं. So, दिल से, thank you guys. Thank you guys. झाल, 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